Hello friends, welcome back to my channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ctet maths के बारे में। मतलब अगर आप ctet exam देने वाले हो तो उसमें आपका पोर्शन आएगा एक मैथ्स का, ठीक है। तो इस मैथ्स की प्रिपरेशन आपको किस तरीके से करनी है, कौन-कौन सी बुक्स आपको पढ़नी है, ठीक है। इसमें अब तक जो ऑफलाइन एग्ज़ाम होता था, क्योंकि इस बार से ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, ठीक है। अब तक जो ऑफलाइन एग्ज़ाम होता था उसमें 15 नंबर के क्वेश्चंस आते थे जो सॉल्व करने होते थे और 15 नंबर की पेडागॉजी, पेडागॉजी आती थी, ठीक है। अब क्या है, मे बी यही रहे जो पैटर्न है उनका, मे बी थोड़ा बहुत वो चेंज कर दें। तो पेडागॉजी तो आपने पढ़नी ही है, वो तो मैं नहीं पढ़ाऊंगी, लेकिन ये 15 मार्क्स के, क्या पता 15 से ज़्यादा मार्क्स के भी क्वेश्चन सॉल्विंग के लिए आ जाएँ, ठीक है। तो मैथ्स के जो, चाहे वो कितने भी मार्क्स का आए, चाहे वो 10 नंबर का आए, चाहे 15 का आए, चाहे 20 का आए, 30 नंबर की आपकी मैथ्स आएगी, ठीक है। तो मैथ्स सेक्शन को आपको तैयार कैसे करना है, मैथ्स सेक्शन के लिए आपको मैथ्स के लिए सबसे पहले सारे के सारे बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके फर्स्ट अटैम्प्ट में भी ctet क्वालिफाई नहीं होता है। इतना बड़ा कोई एग्ज़ाम नहीं है, ये बहुत ही ईजी एग्ज़ाम है जो सिर्फ आपको क्वालिफाई करना होता है, सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाई करना होता है, और इतना टफ एग्ज़ाम ये नहीं होता है। ये चीज़ अपने माइंड से निकाल दो, ठीक है। कुछ लोगों को लगता है हमारा फर्स्ट अटैम्प्ट में ही ctet नहीं हो पा रहा, तो वो इतनी बड़ी चीज़ है ही नहीं, ठीक है। ctet सिर्फ हमें क्वालिफाई करना होता है, अच्छे नंबर आ जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा मार्क्स अगर आपके आ जाते हैं, ठीक है। तो मैथ्स हम कैसे प्रिपेयर करें, कैसे मैथ्स सेक्शन को हम इम्प्रूव कर पाएँ, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम को दो, चाहे वो ctet हो, utet हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, ठीक है। सबसे पहले मैथ्स के लिए आपको N C E R Ts clear करनी पड़ेंगी, और ctet के लिए तो आपको मस्ट है कि N C E R Ts आपको पढ़नी पड़ेंगी ही पड़ेंगी, ठीक है। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो, अगर आप सेल्फ स्टडी यहाँ पर देखो, इस चैनल पर आपको ctet की मैथ्स के लिए वीडियोस अपलोड होती रहेंगी, ठीक है। अलग से एक बैच भी है ctet की मैथ्स के लिए, आपको इस चैनल पर वीडियोस मिलेंगी ही मिलेंगी, ctet हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, टेट एग्ज़ाम, यूपी टेट, ठीक है, वीडियोस आपको मिलेंगी ही मिलेंगी इस चैनल पर, जिसमें कुछ कॉन्सेप्ट्स बताए जाएंगे और कुछ क्वेश्चंस बताए जाएंगे। अगर किसी को कंप्लीट बैच लेना हो, ठीक है, मतलब पूरा का पूरा अगर आपको किसी भी टेट एग्ज़ाम के लिए मैथ्स को पढ़ना है तो वो भी आपको मिलेगा, वो अलग से रहेगा, पेड रहेगा, ठीक है। नियर अबाउट 299 उसकी फ़ीस रहेगी, ठीक है। बाकी अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हो, ये तो अलग से बात हो गई, जिनको लगता है कि मुझे पढ़ना है, ठीक है, ये उनके लिए है सिर्फ, जिनको लगता है कि मुझे मैथ्स पढ़ने की ज़रूरत है या मेरी मैथ्स बहुत वीक है, मुझे किसी टीचर की ज़रूरत है, तो उसके लिए है ये, सबके लिए नहीं। जो सेल्फ स्टडी कर, कर सकता है उसके लिए बहुत बढ़िया है, सेल्फ स्टडी करो, सबसे अच्छी बात है, ठीक है। तो सेल्फ स्टडी अगर आप कर रहे हो और ctet के लिए अगर आप मैथ्स प्रिपेयर, मैथ्स को प्रिपेयर करना चाहते हो तो उसके लिए आप सबसे पहले N C E R Ts पढ़ो। फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास तक की N C E R Ts बहुत अच्छे से कर लो, बहुत अच्छे से, ठीक है। फर्स्ट क्लास से एट्थ क्लास तक की N C E R Ts अगर आपने बहुत अच्छे से कर लिया, आपने रिवीजन भी उसका बहुत अच्छे से कर लिया, तो कोई भी क्वेश्चन आपका ऐसा नहीं आएगा जो आप ना कर सको। डिक्टो क्वेश्चन नहीं मिलेगा, यहाँ से डिक्टो क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा एग्जाम में। लेकिन इतना मैं कह सकती हूँ कि यहाँ से अगर आपने मैथ्स पढ़ लिया, उसको सीख लिया, तो जो भी क्वेश्चन एग्जाम में आएगा ना वो आप डेफिनेटली कर ही पाओगे। थोड़ी बहुत वीडियोस से हेल्प ले लेना, ठीक है। तो वो क्वेश्चंस आप कर ही कर पाओगे, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व ना कर पाओ, ठीक है। अगर आप चाहो किसी और टेट एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो, ctet में तो इतना ही लेवल आता है, ठीक है। अभी मैंने सिलेबस ज़रा देखा नहीं है, ये मैंने पहले के हिसाब से बताया, इतना ही आता है, ठीक है, वन से लेके क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास एट तक का, ठीक है। तो जो इसका सिलेबस है उसके ऊपर भी जल्द ही वीडियो में डाल दूंगी कि कैसे कैसे वो सिलेबस आप कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। तो मेन तो आपको इतना, अगर आपको फर्स्ट क्लास से लेकर के टेंथ क्लास तक की, टेंथ तक मान लो बस, इससे ऊपर जाने की ज़रूरत ही नहीं है टेट एग्जाम के लिए। अगर फर्स्ट क्लास से लेकर के टेंथ क्लास तक की अगर आपको मैथ्स आती है ना, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, ना आपको किसी वीडियो की ज़रूरत है, ना आपको किसी टीचर की ज़रूरत है, कहीं किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सेल्फ स्टडी कर लो, आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इतना है। अगर मैथ्स पढ़नी है तो फर्स्ट क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक की मैथ्स क्लियर कर लो। ctet के लिए तो फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास तक की मैथ्स ही बहुत है, काफ़ी है, उससे आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। अगर utet हुआ आपका, उत्तराखंड टेट, यूपी टेट, फिर तो आपको टेंथ क्लास तक की मैथ्स चाहिए ही चाहिए, ठीक है। फिर तो आपको टेंथ क्लास तक की मैथ्स चाहिए ही चाहिए। ctet के लिए फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास की मैथ्स आपको बहुत अच्छे से करनी होंगी। जितने भी उसके अंदर टॉपिक्स आते हैं वो आपको बहुत अच्छे से करने होंगे, क्योंकि ये है हमारा बेस, और मैथ एक ऐसा सेक्शन है जिसमें आप बिना बेस के चल ही नहीं सकते। जब तक आपको बॉडमास रूल ही नहीं आता, सबसे पहले क्या होता है, बॉडमास रूल, ठीक है। अगर आपको बॉडमास रूल ही नहीं आता है तो आप मैथ्स का कोई भी क्वेश्चन लो, अलजेब्रा में चले जाओ, वो आप सॉल्व ही नहीं कर पाओगे, ठीक है। अगर आपको बॉडमास नहीं आता ना तो इसके अंदर जा करके या कोई भी सेक्शन लो, फिर आप सॉल्व ही नहीं कर सकते। तो इसलिए मैथ्स के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है बेस। और बेस कहाँ से बनेगा आपका, एनसीईआरटी क्लास फर्स्ट से लेकर के एट्थ तक की अगर आप बुक पढ़ लेते हो तो आपका बेस बन जाएगा। और अगर किसी को लगता है कि मुझे बैच की ज़रूरत है तो आप वीडियोस देख सकते हो, वीडियोस में आपको कैसे पढ़ाया जाता है। अगर आपको लगता है तभी लेना, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं कि मैं यहाँ पे पेड बैच, पेड क्लासेस के बारे में बोल रही हूँ, नहीं। अगर आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो तो ये है सीधा सीधा फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास तक की एन सी ई आर टीज़ पढ़ लो, कोई दिक्कत कहीं इधर उधर जाने की, भटकने की कोई ज़रूरत नहीं है। उन्हें बार बार करो, फिर ctet के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं उनको उठा करके सॉल्व कर लो कर लो, ठीक है। और utet या कोई भी अदर एग्जाम है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो, बस उतना करने की ज़रूरत होती है ctet में, ठीक है, मैथ्स के लिए।
ठीक है। और अगर आपको लगता है कि मुझे मैथ्स सीखना है, मेरी वीडियोस आप देख सकते हो उस चैनल पर। और अगर आपको कंप्लीट बैच लेना है मैथ्स के लिए, वो हर एक एग्जाम में आपको काम आएगा ही आएगा, तो आप ले सकते हो, ठीक है। तो ये थी ctet maths के बारे में आपके लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, ठीक है। इस बार जो एग्ज़ाम होने वाला है ऑनलाइन होगा। अब ये मत सोचना ऑनलाइन एग्ज़ाम है तो टफ है, ये वो कुछ नहीं होता ऑनलाइन एग्ज़ाम में। ऑनलाइन एग्ज़ाम जो होता है और भी ज़्यादा हमारे लिए ईजी पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि ऑनलाइन एग्ज़ाम में हमारे पास जैसे ही चार ऑप्शन हमारे पास होते हैं। ऑफलाइन में क्या होता था, अगर आपने पेन से एक को ब्लैक कर दिया तो अब आप मान लो गलती से हो जाता था, मेरे साथ भी हुआ ये कि ऑफलाइन में करना था इसको और गलती से ये वाला हो गया ब्लैक। ऑनलाइन में क्या है, अगर आपने एग्ज़ाम अपना पेपर आपने पूरा सॉल्व कर लिया, उसके बाद आप चेक भी कर सकते हो कि मतलब जैसे आप चेक भी कर सकते हो, नहीं आपने चार ऑप्शन टिक कर दिए, उसके बाद अगर आपने बाद में देखा कि अरे ये तो गलत पे टिक कर रखा है, हो जाता है बाई चांस ऐसा जल्दी जल्दी में गलत पे टिक कर रखा है, तो उसे आप सही भी कर सकते हो। ऑनलाइन का ये फ़ायदा होता है और कुछ नहीं करना होता उसमें, बहुत ही ज़्यादा सिर्फ आपको मा-, वो माउस यूज़ करना आना चाहिए, सिर्फ उसी का ही काम है और कुछ नहीं करना होता ऑनलाइन में। कोई दिक्कत की बात नहीं होती ऑनलाइन में। ऑनलाइन से घबराना ही नहीं है कि इस बार ऑनलाइन एग्ज़ाम हो रहा है ऑफलाइन नहीं हो रहा, उसमें कोई टेंशन नहीं होती। क्वेश्चन आपके सामने आते रहते हैं, सिर्फ आपको आंसर सॉल्व करना होता है पेन और पेपर की हेल्प से, वो आपको वहीं पर मिलते हैं। आंसर सॉल्व करना होता है, क्वेश्चन को सॉल्व करके आंसर निकाल करके सिर्फ आपको ऑप्शन टिक करने होते हैं। और इसमें आप ऑप्शन चेंज भी कर सकते हो, ऑफलाइन में आप चेंज ही नहीं कर सकते अगर आपसे बाय मिस्टेक गलत फिल हो गया है तो। ऑनलाइन में आप आराम से चेंज कर सकते हो। तो ऑनलाइन का ये बेनिफिट है जो मुझे लगता है हमेशा से, ठीक है। ऑफलाइन में तो दिक्कत लगती है, उसमें इतनी कोई दिक्कत नहीं होती है पेपर सॉल्व करने में। थोड़े से आप मॉक टेस्ट लगा लेना, ठीक है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। थोड़ा सा पहले पेपर दो चार सॉल्व करके मॉक टेस्ट लगा कर लगा करके देख लेना ज़रूर कि कैसे सॉल्व होता है पेपर। तो ctet के मैथ्स के पेपर के बारे में सिर्फ इतनी ही बात थी, ठीक है। सेल्फ स्टडी अगर आप कर सकते हो तो फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास तक की एनसीईआरटी बुक्स अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। और अगर आपको क्लास लेनी हो तो क्लास ले सकते हो और वीडियोस आपको मिलती रहेंगी, ठीक है, वो भी आपको हेल्प करेंगे ही करेंगी। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो। और हाँ, प्लीज़ वीडियोस को शेयर करना मत भूलना। Hello friends, hello friends, welcome back to my channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ctet maths के बारे में। मतलब अगर आप ctet exam देने वाले हो तो उसमें आपका पोर्शन आएगा एक मैथ्स का, ठीक है। तो इस मैथ्स की प्रिपरेशन आपको किस तरीके से करनी है, कौन-कौन सी बुक्स आपको पढ़नी है, ठीक है। इसमें अब तक जो ऑफलाइन एग्ज़ाम होता था, क्योंकि इस बार से ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, ठीक है। अब तक जो ऑफलाइन एग्जाम होता था उसमें 15 नंबर के क्वेश्चंस आते थे जो सॉल्व करने होते थे और 15 नंबर की पेडागॉजी, पेडागॉजी आती थी, ठीक है। अब क्या है, मे भी यही रहे जो पैटर्न है उनका, मे भी थोड़ा बहुत वो चेंज कर दें। तो पेडागॉजी तो आपने पढ़नी ही है, वो तो मैं नहीं पढ़ाऊंगी, लेकिन ये 15 मार्क्स के, क्या पता 15 से ज़्यादा मार्क्स के भी क्वेश्चन सॉल्विंग के लिए आ जाएँ, ठीक है। तो मैथ्स के जो, चाहे वो कितने भी मार्क्स का आए, चाहे वो 10 नंबर का आए, चाहे 15 का आए, चाहे 20 का आए, 30 नंबर की आपकी मैथ्स आएगी, ठीक है। तो मैथ्स सेक्शन को आपको तैयार कैसे करना है, मैथ्स सेक्शन के लिए आपको मैथ्स के लिए सबसे पहले सारे के सारे बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके फर्स्ट अटैम्प्ट में भी ctet क्वालिफाई नहीं होता है। इतना बड़ा कोई एग्ज़ाम नहीं है, ये बहुत ही ईजी एग्ज़ाम है जो सिर्फ आपको क्वालिफाई करना होता है, सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाई करना होता है, और इतना टफ एग्ज़ाम ये नहीं होता है। ये चीज़ अपने माइंड से निकाल दो, ठीक है। कुछ लोगों को लगता है हमारा फर्स्ट अटैम्प्ट में ही ctet नहीं हो पा रहा, तो वो इतनी बड़ी चीज़ है ही नहीं, ठीक है। ctet सिर्फ हमें क्वालिफाई करना होता है, अच्छे नंबर आ जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा मार्क्स अगर आपके आ जाते हैं, ठीक है। तो मैथ्स हम कैसे प्रिपेयर करें, कैसे मैथ्स सेक्शन को हम इम्प्रूव कर पाएँ, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम को दो, चाहे वो ctet हो, utet हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, ठीक है। सबसे पहले मैथ्स के लिए आपको N C E R Ts clear करनी पड़ेंगी, और ctet के लिए तो आपको मस्ट है कि N C E R Ts आपको पढ़नी पड़ेंगी ही पड़ेंगी, ठीक है। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो, अगर आप सेल्फ स्टडी यहाँ पर देखो, इस चैनल पर आपको ctet की मैथ्स के लिए वीडियोस अपलोड होती रहेंगी, ठीक है। अलग से एक बैच भी है ctet की मैथ्स के लिए, आपको इस चैनल पर वीडियोस मिलेंगी ही मिलेंगी। ctet हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, टेट एग्ज़ाम, यूपी टेट, ठीक है, वीडियोस आपको मिलेंगी ही मिलेंगी इस चैनल पर, जिसमें कुछ कॉन्सेप्ट्स बताए जाएंगे और कुछ क्वेश्चंस बताए जाएंगे। अगर किसी को कंप्लीट बैच लेना हो, ठीक है, मतलब पूरा का पूरा अगर आपको किसी भी टेट एग्ज़ाम के लिए मैथ्स को पढ़ना है तो वो भी आपको मिलेगा, वो अलग से रहेगा, पेड रहेगा, ठीक है। नियर अबाउट 299 उसकी फ़ीस रहेगी, ठीक है। बाकी अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हो, ये तो अलग से बात हो गई, जिनको लगता है कि मुझे पढ़ना है, ठीक है, ये उनके लिए है सिर्फ, जिनको लगता है कि मुझे मैथ्स पढ़ने की ज़रूरत है या मेरी मैथ्स बहुत वीक है, मुझे किसी टीचर की ज़रूरत है, तो उसके लिए है ये, सबके लिए नहीं। जो सेल्फ स्टडी कर, कर सकता है उसके लिए बहुत बढ़िया है, सेल्फ स्टडी करो, सबसे अच्छी बात है, ठीक है। तो सेल्फ स्टडी अगर आप कर रहे हो और ctet के लिए अगर आप मैथ्स प्रिपेयर, मैथ्स को प्रिपेयर करना चाहते हो तो उसके लिए आप सबसे पहले N C E R Ts पढ़ो। फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास तक की N C E R Ts बहुत अच्छे से कर लो, बहुत अच्छे से, ठीक है। फर्स्ट क्लास से एट्थ क्लास तक की N C E R Ts अगर आपने बहुत अच्छे से कर लिया, आपने रिवीजन भी उसका बहुत अच्छे से कर लिया, तो कोई भी क्वेश्चन आपका ऐसा नहीं आएगा जो आप ना कर सको। डिक्टो क्वेश्चन नहीं मिलेगा, यहाँ से डिक्टो क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा एग्जाम में। लेकिन इतना मैं कह सकती हूँ कि यहाँ से अगर आपने मैथ्स पढ़ लिया, उसको सीख लिया, तो जो भी क्वेश्चन एग्जाम में आएगा ना वो आप डेफिनेटली कर ही पाओगे। थोड़ी बहुत वीडियोस से हेल्प ले लेना, ठीक है, तो वो क्वेश्चंस आप कर ही कर पाओगे। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व ना कर पाओ, ठीक है। अगर आप चाहो किसी और टेट एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो, ctet में तो इतना ही लेवल आता है, ठीक है। अभी मैंने सिलेबस ज़रा देखा नहीं है, ये मैंने पहले के हिसाब से बताया, इतना ही आता है, ठीक है, वन से लेके क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास एट तक का, ठीक है। तो जो इसका सिलेबस है उसके ऊपर भी जल्द ही वीडियो में डाल दूंगी कि कैसे कैसे वो सिलेबस आप कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। तो मेन तो आपको इतना, अगर आपको फर्स्ट क्लास से लेकर के टेंथ क्लास तक की, टेंथ तक मान लो बस, इससे ऊपर जाने की ज़रूरत ही नहीं है टेट एग्जाम के लिए। अगर फर्स्ट क्लास से लेकर के टेंथ क्लास तक की अगर आपको मैथ्स आती है ना, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, ना आपको किसी वीडियो की ज़रूरत है, ना आपको किसी टीचर की ज़रूरत है, कहीं किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सेल्फ स्टडी कर लो, आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इतना है। अगर मैथ्स पढ़नी है तो फर्स्ट क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक की मैथ्स क्लियर कर लो। ctet के लिए तो फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास तक की मैथ्स ही बहुत है, काफ़ी है, उससे आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। अगर utet हुआ आपका, उत्तराखंड टेट, यूपी टेट, फिर तो आपको टेंथ क्लास तक की मैथ्स चाहिए ही चाहिए, ठीक है। फिर तो आपको टेंथ क्लास तक की मैथ्स चाहिए ही चाहिए। ctet के लिए फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास की मैथ्स आपको बहुत अच्छे से करनी होंगी। जितने भी उसके अंदर टॉपिक्स आते हैं वो आपको बहुत अच्छे से करने होंगे, क्योंकि ये है हमारा बेस, और मैथ एक ऐसा सेक्शन है जिसमें आप बिना बेस के चल ही नहीं सकते। जब तक आपको बॉडमास रूल ही नहीं आता, सबसे पहले क्या होता है, बॉडमास रूल, ठीक है। अगर आपको बॉडमास रूल ही नहीं आता है तो आप मैथ्स का कोई भी क्वेश्चन लो, अलजेब्रा में चले जाओ, वो आप सॉल्व ही नहीं कर पाओगे, ठीक है। अगर आपको बॉडमास नहीं आता ना तो इसके अंदर जा करके या कोई भी सेक्शन लो, फिर आप सॉल्व ही नहीं कर सकते। तो इसलिए मैथ्स के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है बेस। और बेस कहाँ से बनेगा आपका, एनसीईआरटी क्लास फर्स्ट से लेकर के एट्थ तक की अगर आप बुक पढ़ लेते हो तो आपका बेस बन जाएगा। और अगर किसी को लगता है कि मुझे बैच की ज़रूरत है तो आप वीडियोस देख सकते हो, वीडियोस में आपको कैसे पढ़ाया जाता है। अगर आपको लगता है तभी लेना, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं कि मैं यहाँ पे पेड बैच, पेड क्लासेस के बारे में बोल रही हूँ, नहीं। अगर आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो तो ये है, सीधा सीधा फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास तक की एन सी ई आर टीज़ पढ़ लो, कोई दिक्कत कहीं इधर उधर जाने की, भटकने की कोई ज़रूरत नहीं है। उन्हें बार बार करो, फिर ctet के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं उनको उठा करके सॉल्व कर लो कर लो, ठीक है। और utet या कोई भी अदर एग्जाम है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो, बस उतना करने की ज़रूरत होती है ctet में, ठीक है, मैथ्स के लिए।
ठीक है। और अगर आपको लगता है कि मुझे मैथ्स सीखना है, मेरी वीडियोस आप देख सकते हो उस चैनल पर। और अगर आपको कंप्लीट बैच लेना है मैथ्स के लिए, वो हर एक एग्जाम में आपको काम आएगा ही आएगा, तो आप ले सकते हो, ठीक है। तो ये थी ctet maths के बारे में आपके लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, ठीक है। इस बार जो एग्ज़ाम होने वाला है ऑनलाइन होगा। अब ये मत सोचना ऑनलाइन एग्ज़ाम है तो टफ है, ये वो कुछ नहीं होता ऑनलाइन एग्ज़ाम में। ऑनलाइन एग्ज़ाम जो होता है और भी ज़्यादा हमारे लिए इजी पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि ऑनलाइन एग्ज़ाम में हमारे पास जैसे ही चार ऑप्शन हमारे पास होते हैं। ऑफलाइन में क्या होता था, अगर आपने पेन से एक को ब्लैक कर दिया तो अब आप मान लो गलती से हो जाता था, मेरे साथ भी हुआ ये कि ऑफलाइन में करना था इसको और गलती से ये वाला हो गया ब्लैक। ऑनलाइन में क्या है, अगर आपने एग्ज़ाम अपना पेपर आपने पूरा सॉल्व कर लिया, उसके बाद आप चेक भी कर सकते हो कि मतलब जैसे आप चेक भी कर सकते हो, नहीं आपने चार ऑप्शन टिक कर दिए, उसके बाद अगर आपने बाद में देखा कि अरे ये तो गलत पे टिक कर रखा है, हो जाता है बाई चांस ऐसा जल्दी जल्दी में गलत पे टिक कर रखा है, तो उसे आप सही भी कर सकते हो। ऑनलाइन का ये फ़ायदा होता है और कुछ नहीं करना होता उसमें, बहुत ही ज़्यादा सिर्फ आपको मा-, वो माउस यूज़ करना आना चाहिए, सिर्फ उसी का ही काम है और कुछ नहीं करना होता ऑनलाइन में। कोई दिक्कत की बात नहीं होती ऑनलाइन में। ऑनलाइन से घबराना ही नहीं है कि इस बार ऑनलाइन एग्ज़ाम हो रहा है ऑफलाइन नहीं हो रहा, उसमें कोई टेंशन नहीं होती। क्वेश्चन आपके सामने आते रहते हैं, सिर्फ आपको आंसर सॉल्व करना होता है पेन और पेपर की हेल्प से, वो आपको वहीं पर मिलते हैं। आंसर सॉल्व करना होता है, क्वेश्चन को सॉल्व करके आंसर निकाल करके सिर्फ आपको ऑप्शन टिक करने होते हैं। और इसमें आप ऑप्शन चेंज भी कर सकते हो, ऑफलाइन में आप चेंज ही नहीं कर सकते अगर आपसे बाय मिस्टेक गलत फिल हो गया है तो। ऑनलाइन में आप आराम से चेंज कर सकते हो। तो ऑनलाइन का ये बेनिफिट है जो मुझे लगता है हमेशा से, ठीक है। ऑफलाइन में तो दिक्कत लगती है, उसमें इतनी कोई दिक्कत नहीं होती है पेपर सॉल्व करने में। थोड़े से आप मॉक टेस्ट लगा लेना, ठीक है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। थोड़ा सा पहले पेपर दो चार सॉल्व करके मॉक टेस्ट लगा कर लगा करके देख लेना ज़रूर कि कैसे सॉल्व होता है पेपर। तो ctet के मैथ्स के पेपर के बारे में सिर्फ इतनी ही बात थी, ठीक है। सेल्फ स्टडी अगर आप कर सकते हो तो फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास तक की एनसीईआरटी बुक्स अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। और अगर आपको क्लास लेनी हो तो क्लास ले सकते हो और वीडियोस आपको मिलती रहेंगी, ठीक है, वो भी आपको हेल्प करेंगे ही करेंगी। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो। और हाँ, प्लीज़ वीडियोज़ को शेयर करना मत भूलना।